राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आज मैं आपको पीपल पूनम की कहानी सुनाने जा रही हूँ। एक बार एक गांव में एक सेठ सेठानी रहते थे। सेठानी धार्मिक प्रवृत्ति की महिला थी। शादी के बाद वो हर साल पीपल पूनम का व्रत और पूजन किया करती थी। उनकी शादी को कई बरस बीत गए, लेकिन उनको कोई औलाद सुख नहीं मिला। तब एक दिन सेठानी जी का जी मचल रहा था, उल्टियाँ हो रही थी। ननद ने घर में सभी से यह कह दिया कि भाभी पेट से है। जब सेठानी को पता चला कि ननद ने झूठी खबर फैला दी, तब सेठानी ने भी थोड़ी चालाकी की। जब सेठ जी ने सेठानी से पूछा कि क्या तुम पेट से हो, तो सेठानी बोली हाँ। तब सेठानी ने कहा कि सुनो जी, मेरा भाई मुझे लेने आएगा, क्योंकि मेरी माँ को जब पता चला कि मैं पेट से हूँ तो उसने संदेशा भिजवाया है कि पहला बच्चा तो पीहर में ही होगा, इसलिए मैं मेरे भाई के साथ पीहर जाना चाहती हूँ। तब सेठ जी ने कहा कि ठीक है, तुम पीहर चली जाना। फिर सेठानी अपने भाई के साथ पीहर आ गई। इधर सेठानी ने पूरी बात अपनी माँ को बताई। माँ ने कहा, बेटी, जब सबको सच्चाई पता चलेगा तब क्या होगा? तब सेठानी बोली, माँ, तुम बस मेरा साथ दे दो, जैसा मैं कहती हूँ ठीक वैसा ही कहना। माँ चुप हो गई, उसे अपनी बेटी का घर बचाना था। नौ महीने बाद सेठानी ने अपने ससुराल में खबर भिजवाई कि बेटा हुआ है। सेठ जी की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। उन्होंने पूरे गांव में लड्डू बंटवाए। सवा महीने बाद जब सेठानी पीहर से ससुराल आई तो सबने पूछा, बेटा कहाँ है, हमें भी दिखाओ। तब सेठानी ने एक गुदड़ी को चद्दर में लपेटकर गोद में दबा लिया और बोली कि नहीं, नज़र लग जाएगी, कुछ समय बाद दिखाऊंगी। सेठ जी ने सेठानी से कहा, अरे बावली, मैं तो उसका पिता हूँ, मुझे तो दिखा दे। तब सेठानी ने कहा, अभी नहीं, जैसा मैं कहती हूँ वैसा करो। आप इसके जलवा पूजन व नामकरण संस्कार व भोग का आयोजन करवाओ। सेठ जी ने वैसा ही किया। सभी रिश्तेदारों को बुलवाया गया, पूरा गांव भोज में आया। ननद ने नेग मांगा, सबको सभी दिया। जब पंडित जी ने कहा कि बच्चे का नामकरण करेंगे, बच्चे को लेकर आओ, तब सेठानी ने कहा, आप इस कटार को देखकर नामकरण कर दीजिए, अभी बच्चे को बाहर नहीं लाएंगे, बच्चे को नज़र लग जाएगी। तब पंडित जी ने कटार को सामने रखकर नामकरण कर दिया। पूरा आयोजन खूब अच्छे से हो गया। इस तरह खुद सेठ जी ने भी अपने बच्चे को नहीं देखा।
इस तरह आठ नौ साल निकल गए। तब एक दिन सेठानी सेठ जी से बोली, सुनो जी, हम अपने बच्चे को काशी पढ़ने भेजेंगे। उस दिन सेठ जी को बहुत गुस्सा आया। किसको काशी पढ़ने भेजोगी? कहाँ है हमारा बेटा? क्यों मेरा बुढ़ापा खराब कर रही हो? क्या तुम अपने साथ मेरी जग हसाई करने पर तुली हो? तब सेठानी ने वापस ठंडे छींटे दिए और प्यार से बोली, देखो जी, आप तो बिना बात ही गुस्सा हो रहे हो। मैं क्या आपका बुरा चाहती हूँ? अपने बेटे की भलाई के लिए लोग न जाने क्या क्या करते हैं, आप इतना सा नहीं कर सकते? तब सेठ जी का गुस्सा शांत हुआ। उन्होंने कहा, ठीक है, हम अपने बच्चे को काशी पढ़ने भेजेंगे। पूरे गांव में यह खबर फैल गई कि सेठ जी का बच्चा काशी पढ़ने गया है। इस तरह दस बारह साल निकल गए। एक दिन सेठानी ने वापस सेठ जी से कहा, देखो जी, हमारा बेटा काशी पढ़ने गया है और वो ना मालूम कब आएगा। तब तक आप उसके लिए कोई अच्छा सा परिवार देखो, कोई सुसंस्कृत लड़की तलाश करो, हम कटार से उसकी सगाई और शादी कर देते हैं। तब सेठ जी अनमने भाव से सेठानी की बात मान जाते हैं। तब सेठानी ने सेठ जी को पूरी बात समझाई। देखो जी, ऐसी लड़की ढूंढना जो घर बांधने वाली हो, घर को तोड़ने वाली न हो। सेठानी ने सेठ जी को आटा दिया और आटे में सोने की दस मोहरें छुपा दी। मोहरे वाली बात सेठ जी को मालूम नहीं थी। सेठानी ने कहा, आप जहाँ भी लड़की देखने जाओ उनको ये पोटली दे देना और कहना कि मैं रास्ते की रोटी के लिए आटा लाया था। इस तरह सेठ जी दूसरे गांव में लड़की देखने जाते हैं। गांव की चौपाल के पास कुछ लड़कियां घर घर खेल रही थी। उनमें से एक लड़की मिट्टी का घर बनाती लेकिन तोड़ती नहीं थी। जब दूसरी लड़कियां उसके मिट्टी का घर तोड़ने लगती तो वो तोड़ने नहीं देती थी। वो कहती थी, मुझे घर बनाना है, बिगाड़ना नहीं है। सेठ जी ये सब देख रहे थे। सेठ जी समझ गए, यही लड़की अपने लड़के के लिए ठीक रहेगी। शाम को जब सभी लड़कियां अपने अपने घर जाने लगी तो सेठ जी उसी लड़की के साथ साथ चलने लगे। सेठ जी ने उस लड़की से कहा, बेटी, क्या तुम्हारी माँ मुझे मेरे आटे से रोटियां बनाकर दे देगी? मैं दूर गांव से आया हूँ। तो वह लड़की बोली, बाबा, मैं अपनी माँ से पूछकर बताती हूँ। फिर वह लड़की घर आई और अपनी माँ को पूरी बात बताई। माँ ने हामी भर दी तो वह लड़की सेठ जी को घर ले आई और आटा सेठ जी से लेकर अपनी माँ को दे दी। जब उसकी माँ ने आटे की पोटली खोली तो उसमें से सोने की दस मोहरें निकली। लड़की के माँ के मन में लालच आ गया। उसने सोचा कि जिस इंसान के आटे में इतनी सोने की मोहरें हैं तो वो ना जाने कितना अमीर होगा। अगर इसके कोई बेटा हो तो मैं अपनी बेटी का विवाह इसके साथ कर दूं।
लड़की की माँ ने सेठ जी को खाना परोसा और बातों ही बातों में पता कर लिया कि कोई बेटा है क्या। सेठ जी ने कहा कि हाँ बेटा है, लेकिन काशी पढ़ने गया है। तब लड़की की माँ ने कहा कि कोई बात नहीं, मैं अपनी लड़की की शादी आपके बेटे से करने को तैयार हूँ। तब सेठ जी ने कहा कि उसे आने में समय लगेगा, तो क्या आप उसकी जगह तलवार रख दें और लड़की का ब्याह तलवार से करवा दें? तो लड़की की माँ राजी हो गई। सेठ जी ने तलवार से सगाई करवाई, फिर दो दिन बाद शादी करवा दी और खूब धन दौलत और बहू को विदा करा के वो घर ले आए। सेठानी ने पहले से ही सारी तैयारी कर रखी थी। बहू का गृह प्रवेश करवाया, मंगल गीत गाए गए, पूरे गांव में जीमन करवाया गया, सभी को खूब तोहफे दिए गए। इस तरह कब छः महीने निकल गए पता ही नहीं चला। सेठ सेठानी मज़े से रहने लगे। सेठ सेठानी रोज मंदिर जाते तो सेठानी अपनी बहू से कहती, बहू चूल्हे की आग और परिंडे का पानी कभी भी ख़त्म मत होने देना, झाड़ू पोछा खाना बना लेना, तब तक हम मंदिर दर्शन करके आते हैं। इस तरह सेठ सेठानी अपना दिन बिताने लगे। लेकिन एक दिन चूल्हे की आग ख़त्म हो गई। बहू भागी भागी पड़ोस में गई और आग मांगने लगी। बहू बोली, भाभी जी चूल्हे की आग ख़त्म हो गई है, जल्दी से आप मुझे आग दे दो, मेरे सास ससुर मंदिर से आते होंगे, मुझे खाना बनाना है। पड़ोसन ने कहा, अरे खांडिया की बहू, इतनी भी क्या जल्दी है, थोड़ी देर हमारे पास भी बैठ, और हाँ तेरे सास ससुर के कोई बेटा बेटा नहीं है, हमने तो आज तक नहीं देखा, क्या तूने देखा है? तो बहू ने कहा, नहीं मैंने भी नहीं देखा, मेरी सास कहती है कि मेरा पति काशी पढ़ने गया है। पड़ोसन ने कहा, झूठ बोलते हैं तेरे सास ससुर। तब बहू ने कहा, तो अब मैं क्या करूं? पड़ोसन ने कहा, आज दाल रोटी दोनों जली हुई बना देना और कोई घर का काम भी मत करना, और जो मैं तुझसे कहती हूँ तू वही बोलना। उस दिन बहू ने न झाड़ू पोछा किया और ना ही सास ससुर के कपड़े धोए और जली भुनी रोटी बनाकर रख दी। जब दोपहर में सास ससुर मंदिर से घर आए तो घर का मंजर देखकर समझ गए। सास ने कहा, बहू दाल रोटी तो आज जल गए हैं। बहू ने कहा, सासू जी एक दिन जली हुई दाल रोटी खा लोगे तो कुछ नहीं बिगड़ेगा, मुझे तो पूरी उम्र खांडिया की बहू बनकर ही रहना होगा। सास ससुर समझ गए कि बहू को बाहर की हवा लग गई है।
सास ससुर सो गए। जब दूसरे दिन सास ससुर वापस मंदिर जाने लगे तो बहू ने सातों कमरों की चाबी मांगी। सास ने देने से इनकार कर दिया, लेकिन ससुर समझदार थे। उन्होंने कहा कि अगर सातों कमरों की चाबी से बहू खुश हो जाती है तो दे दो, क्योंकि यह सब कुछ तो कल भी इसको ही मिलना है, तो आज ही क्यों नहीं, तुम चाबी दे दो। इस तरह सास ने सातों कमरों की चाबी बहू को दे दी और सास ससुर मंदिर चले गए। पीछे से बहू ने एक एक कमरा खोल कर देखा तो किसी कमरे में नए नए कपड़े रखे थे, किसी में गहने, किसी में अनाज के भंडार, किसी में हीरे मोती का खजाना भरा हुआ था। जब बहू ने सातवां कमरा खोला तो उसमें पीपल का पेड़ और बहुत सुंदर मंदिर था। झरना बह रहा था, नदी बह रही थी। वहीं पीपल के पेड़ के नीचे एक बीस बाईस साल का बहुत सुंदर युवक बैठा था। बहू ने पूछा कि तुम कौन हो? युवक बोला, मैं तुम्हारा पति हूँ। बहू ने कहा, मेरा पति तो काशी पढ़ने गया है। तब युवक ने कहा, मैं बहुत पहले ही यहाँ आ गया था, लेकिन तुम माँ को मत बताना और तुम यह भी मत बताना कि तुम उनके मंदिर जाने के बाद यहाँ मेरे पास आती हो, क्योंकि माँ को पता चलेगा तो माँ गुस्सा होगी। बहू बहुत खुश हुई। वह वहीं समय बिताने लगी। जैसे ही सास ससुर के आने का समय होता, वापस कमरे बंद कर देती। उस दिन उसने बहुत अच्छे अच्छे व्यंजन बनाए। सास ससुर ने सोचा कि चलो बहू घर की चाबी से खुश हो गई है और हमें क्या चाहिए। इस तरह जब रोज सास ससुर मंदिर चले जाते, पीछे से बहू सारे कमरों के ताले खोलकर सातवें कमरे में चली जाती। वो वहीं रहती, वहीं खाती पीती, वहीं उठती सोती। इस तरह से बहू गर्भवती हो गई। जब बहू के गर्भवती होने की खबर सास ससुर को लगी तो उन्होंने उससे पूछा कि यह बच्चा किसका है? हमारा बेटा तो काशी पढ़ने गया है, फिर यह कैसे हुआ? बहू ने पूरी बात अपने सास ससुर को बताई। तब बहू को सास ने समझाया कि देखो बेटी, हम चूड़ी पहनाने की रस्म रखेंगे, तब तुम अपने पति को बुलाकर लाना। जब वो वापस जाने की जिद करे तो जो मैं कहती हूँ वही करना। सास ने बहू के कान में सारी बात अच्छे से समझा दी। फिर बहू के आठवें महीने में चूड़ी पहनाने की रस्म रखी गई। पूरा गांव इकट्ठा हुआ। बहू के पीहर से सारे रिश्तेदार आए। होम और हवन की तैयारी की गई। सभी इंतजार करने लगे। ना तो बहू का कहीं पता था और ना ही बेटे का। पूरा गांव और रिश्तेदार कानाफूसी करने लगे और कहने लगे, अरे सेठ सेठानी के तो बेटा तो था ही नहीं और आज बहू का भी अता पता नहीं है। तभी सामने से बहू लाल सुर्ख जोड़े में एक बीस बाईस साल के युवक के साथ सामने से आती हुई दिखाई दी।
तब पूरे गांव वालों ने कहा, वाह, सेठानी के इतना सुंदर बेटा था, इसीलिए ये छिपा कर रखती थी। हाथ लगाओ तो नील पड़ जाए, इतना गोरा बेटा है सेठ सेठानी का। फिर चूड़ी पहनाने की रस्म हुई, होम और हवन हुआ, बर्फी, लड्डू, पूड़ी, सब्जी पूरे गांव में खिलाई गई। पूरे गांव में सभी को सेठ जी ने चांदी के सिक्के बांटे। सभी बहुत खुश हुए और सेठ जी के बेटा बहू को आशीर्वाद देकर चले गए। बाद में जब बेटा भी जाने लगा तो बहू ने जाने नहीं दिया। युवक बोला, जाना तो पड़ेगा। तब बहू ने सास के कहे अनुसार किया। वो युवक के पीछे पीछे जाने लगी। जैसे ही युवक पीपल के पेड़ के पास पहुंचा और सांप की कांचली में घुसने लगा तो बहू ने कांचली जला दी। युवक चिल्लाया, हाय मैं जल गया, हाय मैं जल गया। तब सास और बहू ने युवक के ऊपर दूध डाल दिया, जिससे वह बच गया और हमेशा हमेशा के लिए वह वहीं अपने माता पिता और पत्नी के साथ रहने लगा। तो हे पीपल देवता, जैसे आपने सेठानी को पुत्र सुख दिया, वैसे सभी की मुरादें पूरी करना, कहने वाले की, सुनने वाले की और हुकारा भरने वाले की। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। तो आज मैंने आपको बैसाखी पीपल पूनम की कहानी सुनाई। अगर आपको ये कहानी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरा वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, साथ में बेल ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरे आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और अगर आपको ये कहानी पसंद आती है तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करें। धन्यवाद।